Hello students, welcome back to my channel, School's Hello Classes, exercise 14.2 से question number 2 करेंगे, draw any line segment AB, take a point P, note on it, throw P, draw a perpendicular to AB using a ruler and a compass only, हमें एक line segment draw करना है, पहले AB, फिर उसके उपर नहीं हमें लेना, line segment के उपर point नहीं लेना, हमें उससे बाहर लेना है, point P, और P से हमें एक perpendicular draw करना है, टूलर और compass की help से, तो यह सबसे पहले क्या करेंगे, एक AB line segment रहां draw कर लेंगे, किस्तनी भी length का, क्योंकि length तो इसमें given है न तो यह मैंने एक line segment draw कर लिया, ठीक है, A और B, यह line segment है, इसके दोनों end point पे, डोट आई, यह point आया, यह है AB, अब आपकी वर्जी, आप चाहो तो इस side point दे लो, चाहो तो इस side दे लो, ठीक है, अब इस पे मैंने यह point दे दिया, P, ठीक है, अब आपको compass लेना है, compass को क्या करना, point P के ओपर put करना, इसके point कर दिया, अब थोड़ा सा, जो यह line segment इस से ज्यादा उपन करेंगे, compass को और एक arc लगा देंगे, अर्क लग गई, अब क्या करना है, अब compass को same ही रखना है, और यहाँ पर जग देना है, इस वाले पर, अब एक arc लगानी है, अब इस compass को, इस cell वाले point पर, और अब इस पर एक arc लगा देंगे, अब आपको क्या करना है, इसको join करना है, E को, और इस intersecting, जो यह arc पर point है, इसको, ठीक है, और इसका नाम हम दे देंगे, क्यों, इस point का, और इसका नाम था P, क्योंकि, P, तो question में ही बोला था, और यहां चाहिए होता, आप थोड़ा सा पहचान के लिए, root लगा सकते हो, कि, हमने यहां पर compass को रखके, यह वाली arc लगानी है, ठीक है, तो यह क्या हो गया, आप step of construction लिखना चाहें, मैंने question 1 में लिखवाई हैं, तो आप as it is, जैसे जैसे draw करते जाएं, वैसे वैसे step of construction लिख सकते हैं, कोई मुश्किल काम नहीं होता, तो step of construction आप अपने आप लिखेंगे, तो यह था question number 2, और next video में करेंगे, question number 3, feel then stay happy and healthy, take care, bye-bye.